महाराश गोवर्मेंट के उलेकर एक बहुत ही बड़ी और हैरान कर देने वाले नियूज जो है पबलिक के सामने आ रही है जैसा कि आप सबको पता है कि जो महाराश की गोवर्मेंट है वो पहले ही बहुत सारे केस में फसी हुई है जिसकी वज़ा से उनके मंत्रियों को अपनी कुर्सी भी गवानी पड़ रही है लेकिन उसके बावजूद भी कुछ ऐसे पॉल्टीसियन है कुछ ऐसे नेता है कुछ ऐसे जो कारिकरता है महाराश गोवर्मेंट के वो अपने काम करने से या जो अपनी गंदी हरकते है वो करन इस टाइम उन्हीं की वज़ास से सारे के सारी जगहां पे वैक्सीन पहुंचाई आ रही है पूरे इंडिया में उन्हीं के उपर प्रेसर बनाया जा रहा है कि जल से जल जो है वैक्सीन सबको दे दिया जाए लेकिन अभी अभी आधरपूना वाला ने कुछ वीडियो सेयर और वहाँ पे उनको गालिया दे रहे हैं उनकी मलब जो वहाँ पे काम कर रहे हैं उनको और धंकिया दे रहे हैं कि जल से जल जो है सिरम जो है वैक्सीन जो है वो सबसे पहले महराश में सप्लाई किया जाए उसके बाद किसी और स्टेट में पहुँचाया जाए बाइदा जो आधरपुना वाले हैं वो अभी महाराश में नहीं है उन्होंने महाराश पहले ही छोड़ दिया था जिस टैम उनको धंकिया मिल लए थी अभी वो जो है आउट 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 इंडिया है और बताया जा रहा है कि वो अपना जो प्रोड़क्शन कर रहे हैं सिरम की वो जो इंडिया में चल रहे हैं उसको तो करेंगे ही साथ में ही मैक्समम चांसे से कि कुछ प्रोड़क्शन का वो जहां पर इस टाइम आउट आउट अब इंडिया अमेरिक्या में भी प्रोड़क्शन स्टार्ट कर सकते हैं वैक्सीन की अब वो तो आने वाले टाइम भी पता चलेगा लेकिन सबसे बड़ी वात जो अभी न्यूश पब्लिक के सामने आरे जिसमें सीधा-सीधा दिखाया जा रहा है कि कुछ सिउसेना के गुंडे यानि सिवसेना के गुंड़े का मतलब सीधा सीधा होता है उधो ठाकरे का नाम पब्लिक के सामने आना उनके जो सिवसेना के जो कारगरता है उनकी तरफ से धमकिया दी जा रही है सीधे सीधे जाके कि जल से जल सीरम पहुचाया जाए और नहीं पहुचाया जाएगा तो उनक होती ज़्यादा सर्मनाग घटना है कि कोई अगर इस तरह का वैक्सीन मना रहा है और उसके उपर आप जाके अलग अलग तरीके से उनको जो है प्रेसराइज करें और उनको जो है धम किया दें आपका क्या ओपिनियन है आप अपना ओपिनियन कमेंट वॉक्स मत आए और